हेलो स्टूडेंट्स, genetics के लास्ट पार्ट में अपने वंशागति के नियमों के बारे में पढ़ा था, लॉ ऑफ इनहेरिटेंस के बारे में पढ़ा था, वंशागति के नियम, ठीक है। और आज के इस पार्ट के अंदर अपने पढ़ेंगे जीन की अन्योन्य क्रिया या Gene interaction के बारे में। तो सबसे पहले है कि जो Gene interaction है वो कितने टाइप का होता है। तो Gene interaction यहाँ पे अपने पास दो टाइप का है। जो फर्स्ट है वो है युग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाएं या इंट्राजेनिक इंटरेक्शन, और सेकंड है अयुग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाएं जिसे अपने बोल सकते हैं इंटरजेनिक इंटरेक्शन, ठीक है। इंग्लिश में यहाँ पर आपने नाम ध्यान से पढ़ो, याद रखना आसान होगा, इंट्राजेनिक इंटरेक्शन। इंट्राजेनिक इंटरेक्शन का मतलब क्या है कि एक ही जीन के अंदर, ठीक है, जो अंतःक्रियाएं होंगी, जो इंटरेक्शन होगा वो एक ही जीन के अंदर होगा। इंट्रा मतलब एक ही जीन के अंदर। और यहाँ पर नीचे क्या लिखा हुआ है, इंटरजेनिक, मतलब यहाँ पर क्या होंगे अपने पास दो जीन होंगे, अलग-अलग दो जीन होंगे और उनके बीच में जो क्रियाएं होंगी, ठीक है, उनके बीच में जो इंटरेक्शन होगा उसकी स्टडी अपने करेंगे अयुग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाओं के अंदर। और जब एक ही जीन की अपने बात करेंगे, एक ही जीन के जो युग्म विकल्पी होंगे उनके बीच में जो अंतःक्रियाएं होंगी उसे अपने पढ़ेंगे इंट्राजेनिक के अंदर या युग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाओं के अंदर। तो अपने फर्स्ट टाइप पढ़ते हैं इसका, युग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाएं या इंट्राजेनिक, फर्स्ट इसका टाइप है। तो जैसा मैंने आपको अभी बताया था कि इंट्राजेनिक या युग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाएं मतलब इसमें जो जीन है इसमें एक ही जीन की एलील्स के बीच में अंतःक्रियाएं होती हैं, ठीक है। जैसे कोई भी मान लो एक जीन है, जैसे कोई जीन है जो किसे कंट्रोल कर रहा है, फ्लावर के कलर को कंट्रोल करने वाला जीन है। ध्यान दो, यहाँ पर अपने पास जो जीन है वो किसे कंट्रोल कर रहा है, फ्लावर के कलर को। तो अपने इसके पास दो एलील अपने मान सकते हैं, दो एलील अपने मान सकते हैं, एक तो कौन सा कैपिटल आर और दूसरा अपने कौन सा मान सकते हैं स्मॉल are. ये इसके दो क्या हैं, एलील हैं, कैपिटल आर और स्मॉल are, ठीक है। तो मान लो इस कैपिटल आर के कारण जो फ्लावर का कलर है वो कौन सा है भाई, रेड, और स्मॉल are के कारण जो फ्लावर का कलर है मान लो वो कौन सा है, वाइट। तो यहाँ पर अपने पास जीन तो एक ही है ना, जीन तो यहाँ पर अपने पास एक ही है जो क्या कर रहा है, फ्लावर के कलर को कंट्रोल कर रहा है, और उसके दो एलील हैं, एक कैपिटल आर और एक स्मॉल are. तो इस एक ही जीन की एलील के बीच में जो अंतःक्रियाएं होंगी, जो इंटरेक्शन होगा, उसे अपने किस में पढ़ेंगे, इंट्राजेनिक या युग्म विकल्पी जीन अंतःक्रियाएं। तो इसमें एक ही जीन की एलील्स के बीच में क्या होती है, अंतःक्रियाएं होती हैं, ठीक है। ये आपने याद रखना है। इसे अपने एक बार साफ कर देते हैं। अब आओ आगे, नेक्स्ट ये क्या कहता है कि यह क्रिया कहाँ पे होती है? यह क्रिया होती है सेम लोकस पर। मतलब ये मान लो एक क्रोमोसोम है, जैसे अपने माने ये अपने पास एक क्रोमोसोम और ये अपने पास दूसरा क्रोमोसोम, ठीक है। तो यह क्रियाएं कहाँ पर होती हैं? सेम लोकस पर होती हैं। मतलब ये आपस में जो क्रोमोसोम है वो किस प्रकार के हैं? होमोलोगस क्रोमोसोम है। तो ये आपस में जो क्रोमोसोम है वो किस प्रकार के हैं? होमोलोगस क्रोमोसोम है, क्योंकि इनमें यहाँ पर ये जो जीन होंगे वो क्या होंगे? सेम लोकस पर प्रेजेंट होंगे। जैसे मान लो यहाँ पर कैपिटल आर है तो यहाँ पर क्या है? स्मॉल are. तो ये जीन क्या है? सेम लोकस पर प्रेजेंट है, होमोलोगस क्रोमोसोम ये आपस में होंगे। नेक्स्ट आता है इसके एग्जाम्पल। इसके अंदर जो अपने एग्जाम्पल कल पढ़ेंगे अपने, इसके एग्जाम्पल कौन कौन से हैं? इनकम्प्लीट डोमिनेंस, अपूर्ण प्रभाविता, पूर्ण प्रभाविता मतलब कंप्लीट डोमिनेंस, बहुयुग्म विकल्पी मल्टीपल एलील, घातक जीन मतलब लीथल जीन, बहुप्रभावी मतलब पैलियोट्रॉपिक जीन। ये सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये तो था अपना इंट्राजेनिक। नेक्स्ट अपने पढ़ते हैं इंटरजेनिक, इंटरजेनिक इंटरेक्शन, ठीक है, मतलब अयुग्म विकल्पी जीन। तो अपने यहाँ पे देखते हैं अयुग्म विकल्पी जीन कौन से होते हैं। अयुग्म विकल्पी जीन क्या होते हैं? जो अलग अलग जोड़ी गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं, ठीक है, मतलब ऐसे जीन जो अलग अलग जो जोड़ी के गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं, ठीक है, उन्हें अपने क्या बोलते हैं? अयुग्म विकल्पी बोलते हैं। जैसे मान लो एक तो क्रोमोसोम का पेयर है ये वाला, एक तो गुणसूत्र की ये जोड़ी है और दूसरी जोड़ी है मान लो ये वाली। तो यहाँ पर इसकी डेफिनेशन क्या कहती है? डेफिनेशन में ये क्या कहता है कि अलग अलग गुणसूत्रों पर या अलग अलग जोड़ी गुणसूत्रों पर पाए जाने वाले जीन अयुग्म विकल्पी होते हैं। मतलब मान लो यहाँ पर कोई जीन प्रेजेंट है, यहाँ पर कोई जीन प्रेजेंट है, ठीक है, मान लो उसे अपने क्या नाम दे दिया, इसे अपने नाम दे दिया आर वन, ठीक है, और यहाँ पर कोई दूसरा जीन प्रेजेंट है, उसे अपने क्या नाम दे दिया, आर टू। तो दो जीन है यहाँ पर, वो दोनों ही कहाँ पर प्रेजेंट है, अलग अलग। मान लो यहाँ पर कौन सा था, यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर कैपिटल आर वन भी हो सकता है या स्मॉल आर वन भी हो सकता है, और यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, मान लो small R two. तो यहाँ पर ये जो जीन है ये अलग अलग क्रोमोसोम पर प्रेजेंट है। जो आर वन जीन है ये इस जोड़ी गुणसूत्र पर उपस्थित है और जो are to gene है ये इस जोड़ी गुणसूत्र पर उपस्थित है। ठीक है, तो मतलब जो अलग अलग जोड़ी गुणसूत्रों पर जीन पाए जाते हैं उन जीन को अपने क्या बोलते हैं, अयुग्म विकल्पी, और उनके बीच में जो अंतःक्रियाएं होती हैं उसे अपने क्या बोलते हैं, अयुग्म विकल्पी अंतःक्रियाएं। इनके एग्जाम्पल आपने कौन कौन से पढ़ने हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। Complementary gene, supplementary gene, epistasis या प्रबलता, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और पॉलीजेनिक इनहेरिटेंस या बहुजीनी वंशागति। तो ये अपने पढ़ा है आज Gene interaction के बारे में कि ये दो टाइप का है। इनकी जो डिटेल है इंट्राजेनिक की, इन्हें अपने एक एक करके जो अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर पढ़ेंगे।